नमस्कार, बारामासा ओपीडी में आपका एक बार फिर से स्वागत है।
200 तरह के अर्थराइटिस होते हैं जो कि किताबें कहती हैं there are more than 200 types of arthritis. Osteoarthritis basically हमने देखा कि 60-65 के बाद होता है। रूमेटॉइड अर्थराइटिस है वो हमने देखा है कि उसकी जो एज है ना वो यंगस्टर्स में भी देखी गई, बहुत यंग स्टेज में भी शुरू हो जाता है। आप एक सिंगल सिगरेट भी पीते हैं तो वो भी ट्रिगर कर सकता है कि आपको you never know कि आपका जो इम्यून सिस्टम है वो कब किस चीज़ से ट्रिगर हो जाएगा। पहाड़ों पे ज़्यादा ट्रेंड ये है कि जो दूर दराज के गांव हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा ये ट्रेंड है कि पानी दूर से लाना पड़ता है, लकड़ियाँ बिनने जाना पड़ता है, तो वो लोग बहुत ज़्यादा वेट कैरी करते हैं कंधे पे या सर पे। उस वजह से बैक पेन की, लोअर बैक पेन की प्रॉब्लम बहुत है पहाड़ में। आयुष्मान पेशेंट्स भी हम ट्रीट करते हैं और हमारा भी ये फोकस रहता है कि जो जो हमारा ओल्ड एज है वो अपने पैरों से चले, जब तक वो ज़िंदा है तो अपने पैरों से चले, किसी पे डिपेंडेंट ना रहे। ये बहुत कॉमन, क्योंकि हम थंब का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो थंब का बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कंटिन्यूसली जो लोग बहुत ज़्यादा मोबाइल पर लगे तो उनको भी ये दिक्कत देखने को देखने को मिली है। जैसे चोट लगती है गर्म सिकाई कर लो, है ना, तो ये बहुत गलत है।
नमस्कार, बारामासा ओपीडी में आपका एक बार फिर से स्वागत है। बारामासा ओपीडी के अलग अलग एपिसोड्स में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं प्रदेश के जाने माने डॉक्टर्स से, जो आपके स्वास्थ्य के प्रति आपकी समस्याओं का समाधान करते हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Dr Yash Mohan Lal, जो कि एक ऑर्थो सर्जन है, यानी कि हड्डी रोग विशेषज्ञ। सर, आपका बारामासा में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आ,
अ, सबसे पहले तो मैं बारामासा प्रगति एंड पूरी टीम को एक धन्यवाद देना चाहूँगा कि वो हमें एक मौका दे रहे हैं कि हम पहाड़ के अपने श्रोताओं तक अपनी बात पहुंचा सकें, जागरूकता सेहत के प्रति फैला सकें। Thank you.
अ, अगर हम सर की उपाधि की बात करें तो सर अभी फ़िलहाल Arihant Hospital में ऑर्थो सर्जन के तौर पर है और इससे पहले भी वो अलग अलग जगहों पर पोस्टेड रह चुके हैं। जर्मनी में भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। सर का स्पेशलाइजेशन जो है वो आर्थ्रोस्कोपी और प्लास्टोस्कोपी में है। बाकी हम सर से जान लेते हैं उनकी जीवन के बारे में, उनकी शुरुआत कैसे हुई और डॉक्टर बनने तक जो डॉक्टर बनने तक का उनका सफ़र है वो कैसा रहा।
हाँ, तो प्रगति, शुरुआत से बताऊं तो मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूं और मेरी ज़्यादातर एजुकेशन जो मेरे फादर की डेथ के बाद इलाहाबाद में हुई है। इलाहाबाद में मेरी नानी मम्मी की जॉइंट फैमिली है। एम बी बी एस भी मैंने इलाहाबाद से करा है।
हम्म।
उसके बाद मैंने, जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है, मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज, उसके बाद मैंने अपना जो स्पेशलाइजेशन है ऑर्थोपेडिक्स में, एम एस ऑर्थोपेडिक्स, वो मैंने S N medical college Agra, जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज ही है, वहाँ से करा। उसके बाद मैं तीन साल अपनी सीनियर रेसिडेंसी के लिए, सीनियर एसआरशिप बोलते हैं या सीनियर रेसिडेंसी बोलते हैं, जो मैंने ऑर्थोपेडिक्स में करी है, वो मैंने सफदरजंग हॉस्पिटल से करी है। जब सफदरजंग हॉस्पिटल में मैं था तो तब मेरा ये प्लान बना कि मैं उत्तराखंड की तरफ रुख करूँगा अपना, या उत्तराखंड को अपनी सेवाएँ दूँगा, क्योंकि वहाँ मैं और मेरे एक बड़े अच्छे मित्र होते थे जो कि एक रिनाउंड गैस्ट्रो सर्जन है, वो तब हम लोग ने डिसाइड करा कि हम लोग Dehradun चलेंगे और प्रैक्टिस करेंगे वहाँ पे। और एक कारण Dehradun की तरफ आने का ये भी था कि क्योंकि मैं यूपी ईस्ट से बिलोंग करता हूँ, कैसे उत्तराखंड पहुँचा, तो ये था कि मेरे पापा पुलिस में थे और उनकी जगह-जगह पोस्टिंग होती थी, तो मेरी पैदाइश जो है वो नैनीताल की है, तो एक कारण ये भी था उत्तराखंड आने का।
हम्म।
उसके बाद हाँ, तीन साल सीनियर रेसिडेंसी के बाद सफदरजंग से फिर मैं करीब नौ से दस महीने करीब मेट्रो हॉस्पिटल फरीदाबाद में था, जूनियर कंसल्टेंट था।
पहाड़ों के लिए कुछ करने
उसके बाद मैं अपनी एडवांस्ड स्टडीज़ के लिए फेलोशिप होती है, फेलोशिप मैंने करी है जर्मनी से, आर्थ्रोस्कोपी एंड आर्थ्रोप्लास्टी में एंड स्पोर्ट्स इंजरीज में। एक बड़ा रिनाउंड इंस्टीट्यूट है, टर्शरी इंस्टीट्यूट है जर्मनी में, फॉर्जाइम में, जो कि एक टर्शरी केयर सेंटर है, जहाँ पे बहुत सारी डे ऑन एन एवरेज साल भर में दस हज़ार सर्जरियाँ होती हैं। वहाँ से मैंने अपनी फेलोशिप करी। उसके बाद मैं 2015 में Dehradun पहुँचा। जब Dehradun आया तो शहर मेरे लिए नया था, तो मैंने सोचा कहीं ना कहीं तो ज्वाइन करके स्टार्ट करते हैं। तो मैंने पता लगा कि महंत इंद्रेश हॉस्पिटल एक बहुत रिनाउंड हॉस्पिटल है, सेंट्रली प्लेस हॉस्पिटल है Dehradun में, तो मैंने वहाँ ज्वाइन करा और 2020 में मैंने वहाँ से रिज़ाइन करा एज अ एसोसिएट प्रोफेसर। उसके इन the mean time मैं जॉब भी करता था और साथ में प्राइवेट प्रैक्टिस भी करता था। तो शुरुआत में मैंने अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस जो है जन कल्याण हॉस्पिटल है Dehradun में, वहाँ से शुरू करी है हमारी टीम ने, मैंने me and my team orthopaedics की जो है। उसके बाद फिर since six months we are associated with Arihant hospital and this is the journey of my medical field in as you can say.
आप हमारे दर्शकों को बताइए कि ऑर्थो सर्जन होता क्या है और ऑर्थो से जुड़ी हुई क्या-क्या बीमारियाँ होती है, मतलब वो कैसे होती है ये बीमारियाँ?
ऑर्थो surgeon basically हम उसे कहते हैं जो हड्डियों और मांसपेशियों और लिगामेंट से रिलेटेड बीमारियों या समस्याओं का डॉक्टर जो होता है।
हम्म।
और कॉमन बीमारियां, अगर मैं, मैं उत्तराखंड में बैठा हूँ, अगर पहाड़ की बात करें तो कॉमन जो मोस्ट कॉमन बीमारियां हैं ऑर्थोपेडिक्स में जो हमें देखने को मिलती हैं यहाँ पे, वो हैं जैसे फ्रैक्चर। देखिए फ्रैक्चर और ट्रॉमा तो एक कॉमन चीज़ है, कोई भी एक्सीडेंट हुआ, ट्रॉमा हुआ, हड्डी टूटी, चोट लगी, तो ये एक ये इंजरीज भी ऑर्थोपेडिक्स में आती हैं। और उसके अलावा जो नॉन ट्रॉमेटिक चीज़ें हैं वो भी होती हैं, जैसे कि बैक पेन है, आर्थराइटिस की प्रॉब्लम्स हैं और इन्फेक्शंस हैं, हड्डी के इन्फेक्शंस हैं, ये सारी चीज़ भी हड्डी के रिलेशन में आती हैं। बेसिकली ऑर्थोपेडिक सर्जन जो होता है वो गर्दन की नीचे की जितने पार्ट है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ट्रीटमेंट के।
हम्म। अ, मेरा दूसरा सवाल, अ, हम आर्थराइटिस पे बात करते हैं।
जी
मतलब इनिशियली जब आर्थराइटिस की बात होती थी तो इसको बुढ़ापे से जोड़ा जाता था कि मतलब आर्थराइटिस नी प्रॉब्लम बुढ़ापे में जाके होती है, लेकिन आजकल देखा जाता है कि यूथ में भी ये केसेस बहुत बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल।
मतलब टीनेज में आपको बहुत नी प्रॉब्लम्स हो रही है, लिगामेंट्स टूट रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही है। तो क्या है इसका कारण और इसके समाधान भी साथ-साथ बताइए।
प्रगति, एक्चुअली आर्थराइटिस एक वर्ड है ना, एक बहुत वेग वर्ड है।
हम्म।
आर्थराइटिस एक बुढ़ापे के लिए सच बात है यूज़ करा गया, बट 200 तरह के आर्थराइटिस होते हैं जो कि किताबें कहती हैं there are more than 200 types of arthritis. लेकिन जो मोस्ट कॉमन आर्थराइटिस है जो हम डे टू डे एक्टिविटीज़ में देखते हैं, डे टू डे प्रैक्टिस में देखते हैं, वो जैसे है कि ऑस्टियोआर्थराइटिस, जिसे हम कहते हैं कि वो बेसिकली बुढ़ापे में होता है, है ना। बुढ़ापा जब पेशेंट 55-60 इयर्स अबव जाने लगता है तो उसके जॉइंट्स वेयर एंड टेयर होने लगते हैं, घिसने लगते हैं। जैसे हमारे बाल सफ़ेद होते हैं वैसे जोड़ों का बुढ़ापा भी आता है। तो ऑस्टियोआर्थराइटिस उसके लिए बोला गया जो बुढ़ापे को हम बोलते हैं कि आर्थराइटिस से जोड़ा गया है। उसके अलावा एक रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी होती है, जैसे देसी भाषा में हम गठिया बाई बोलते हैं।
हम्म।
उसके अलावा एक आर्थराइटिस होती है एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। ये मैं कॉमन कुछ आर्थराइटिस बता रहा हूँ जो common day to day practice में होती है।
हम्म।
उसके अलावा बहुत सारे इन्फेक्टिव आर्थराइटिस होती हैं, गाउटी आर्थराइटिस होते हैं जैसे यूरिक एसिड बढ़ने से। तो these are three four basic types of arthritis जिसे हम बोलते हैं। लेकिन जो बुढ़ापे से बोला गया वो उसको ऑस्टियोआर्थराइटिस बोलते हैं।
तो जो आजकल यूथ में कॉमन है उस आर्थराइटिस का भी कोई पर्टिकुलर नाम है?
यस यस देखिए, ऑस्टियोआर्थराइटिस बेसिकली हमने देखा कि 60-65 के बाद होता है।
हम्म।
रूमेटॉइड आर्थराइटिस है वो हमने देखा है कि उसकी जो एज है ना वो यंगस्टर्स में भी देखी गई, बहुत यंग स्टेज में भी शुरू हो जाता है, क्योंकि वो एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है। वो 25, 20 के एज में भी शुरू हो सकता है। एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस भी थर्ड फोर्थ डिकेड में शुरू हो जाता है, बहुत यंगस्टर्स में शुरू हो जाता है।
अ, इसके कारण क्या हैं?
कारण रूमेटॉइड आर्थराइटिस का जो यंग पेशेंट्स में देखा गया है उसका कारण, क्योंकि मैंने आपको जैसा बताया एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है। ऑटो इम्यून डिजीज़ का मतलब होता है हमारे बॉडी का जो प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है हमारा ही, हमारे ही जॉइंट के अगेंस्ट में, हमारे जॉइंट के जो सराउंडिंग है उसके अगेंस्ट में काम करने लगे और वहाँ पे स्वेलिंग पैदा करे। तो ये कोई बाहर से बीमारी नहीं आई है, हमारी बॉडी का ही एक ऑटो इम्यून डिजीज है। जैसे थायराइड एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है तो रूमेटॉइड भी एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है। तो वो हमारे बॉडी में, हमारे जो बॉडी के सेल्स हैं हमारे ही जॉइंट्स के अगेंस्ट एक्ट करने लगते हैं।
अ, क्या इसका हमारे मतलब जो आजकल का लाइफस्टाइल है बहुत चेंज हो चु- हो चुका है, तो अ, इस बीमारी का लाइफस्टाइल या खान पान से कोई डायरेक्ट रिलेशन या?
हाँ, बिकॉज़ देखिए ये एक जेनेटिक भी होता है, इसका जब हम देखें प्रीडिस्पोजिशन तो जेनेटिक भी देखा गया है कि आपके अगर आ, मम्मी या पापा किसी को है तो आपको भी हो सकता है। जैसे शुगर के पेशेंट्स होते हैं उनमें मम्मी पापा को तो आपको हो सकता है, थायराइड के पेशेंट्स हैं, क्योंकि ये ऑटो इम्यून डिजीज़ है और जेनेटिक भी इसका प्रीडिस्पोजिशन देखा गया है। इवन रूमेटॉइड आर्थराइटिस में तो ये भी कहा गया है कि आप एक सिंगल सिगरेट भी पीते हैं तो वो भी ट्रिगर कर सकता है कि आपको you never know कि आपका जो इम्यून सिस्टम है वो कब किस चीज़ से ट्रिगर हो जाएगा। बहुत एग्जैक्ट इटियोलॉजी नहीं पता है, लेकिन ये सब कारण है।
आपने शुगर की बात की, डायबिटीज़ से मुझे एक चीज़ याद आई कि आजकल गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो या प्राइवेट, सब में एक फ्रोज़न शोल्डर या फ्रोज़न मसल कहें, उनके केसेस बहुत बढ़ रहे हैं।
जी। जी।
तो फ्रोज़न मसल होता क्या है और इसके क्या-क्या कारण होते हैं, मतलब किन कारणों से फ्रोज़न मसल होती है, तो आप वो हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए बेसिकली ये वर्ड जो यूज़ करा गया है फ्रोज़न फ्रोज़न शोल्डर के लिए यूज़ करा गया। एक देसी भाषा में हम फ्रोज़न शोल्डर बोलते हैं, बट उसका एग्जैक्ट मेडिकल टर्म होता है पेरियार्थराइटिस शोल्डर या एडेसिव कैप्सुलाइटिस।
हम्म।
मतलब कि ये हमने बहुत कॉमन देखा है शुगर वाले पेशेंट्स में। शुगर वाले पेशेंट्स में जिनका शुगर डिरेंज रहता है, कंट्रोल में नहीं रहता है, तो उनके शोल्डर में जकड़न आना बहुत कॉमन है। एक में भी हो सकता है, दोनों में भी हो सकता है। होता यह है शुगर बढ़ने की वजह से जो जॉइंट की कैप्सूल है, जॉइंट का जो सराउंडिंग में कैप्सूल होता है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, तो इस वजह से जो मूवमेंट होता है वो रेस्ट्रिक्ट हो जाता है। इसको हम फ्रोजन शोल्डर बोलते हैं या एडेसिव कैप्सुलाइटिस बोलते हैं या पेरियार्थराइटिस शोल्डर बोलते हैं।
तो इसका कारण सिर्फ शुगर या डायबिटीज़ है?
जी, मोस्ट कॉमन ये देखा गया है शुगर के पेशेंट में सबसे ज़्यादा कॉमन फ्रोजन शोल्डर होता है, बट चोट लगने की वजह से भी हो सकता है या कोई सर्जरी हुई है शोल्डर की या उसके आसपास के एरिया में, तो उस कारण से भी हो सकता है।
अ, हम अ, आगे बढ़ते हैं, हम बोन टीबी पे बात करते हैं थोड़ा सा। बोन टीबी क्या होती है और बोन टीबी की भी डिजीज़ आजकल बहुत कॉमन हो चुकी है और पहाड़ों में अमूमन देखा जाता है, मतलब इसके बहुत पेशेंट्स मिलते हैं, तो इसका क्या कारण है और इसके समाधान?
प्रगति, मैं ये ज़रूर प्रगति सॉरी मैं ये ज़रूर बोलूँगा कि बोन टीबी पहले के मुकाबले आजकल काफ़ी कम हो गई है, क्योंकि हमारी जागरूकता बढ़ी है, हम पब्लिक में, पेशेंट्स में जागरूकता बढ़ी है और जल्दी से मेडिकल एड ले लेते हैं कोई प्रॉब्लम शुरू होती है। क्योंकि बोन टीबी पर से मैं बोलूँ डायरेक्टली बोन में हो वो चांसेस उसके कम होते हैं। नॉर्मली होता यह है, टीबी कहीं की थी, जैसे फेफड़े की टीबी थी, वो ठीक से ट्रीट नहीं हुई या ट्रीट नहीं करा, लॉन्ग टर्म तक रही, तो वो ब्लड के थ्रू बोन में पहुंचती है।
हम्म।
तो कारण बेसिकली यही है। और देखिए टीबी इंडिया जैसे देश में लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस वाला जो देश है, जहाँ पे majority population below socio economic status है, तो उनमें ना न्यूट्रिशन बहुत अच्छा नहीं होता है।
हम्म।
टीबी के कीटाणु हर किसी में है, लेकिन बीमारी किसमें पैदा करते हैं, जिनका इम्यूनिटी ख़राब है या जिनको और भी कुछ बीमारियां हैं, जैसे ब्लड प्रेशर है, शुगर है इन पेशेंट्स में, या फिर जिनका खान पान अच्छा नहीं है, या फिर जिनकी इम्यूनिटी कम है, जैसे रूमेटॉइड के पेशेंट्स हैं जिसमें हम ट्रीटमेंट में इम्यूनिटी कम करते हैं, तो उनमें चांसेस ज़्यादा होता है कि टीबी की शिकायत हो।
और अगर हो जाती है तो इसके क्या-क्या ट्रीटमेंट्स होते हैं?
ट्रीटमेंट बहुत सिंपल है। टीबी का बेसिकली ट्रीटमेंट, बोन टीबी का ट्रीटमेंट जो है वो ज़्यादातर स्पाइन में होती है मैं कहूँगा, लेकिन हो किसी भी जोड़ में सकती है।
हम्म।
लेकिन सबसे पहला जो ट्रीटमेंट है वो मेडिकल ट्रीटमेंट ही है, मेडिसिन दी जाती है, एंटी ट्यूबरकुलर ट्रीटमेंट चलता है, एटीटी हम उसे बोलते हैं, जो कि चौदह से अट्ठारह महीने तक का ट्रीटमेंट चलता है और क्यूरेबल है।
हम्म। पहाड़ों में देखा जाता है अमूमन महिलाएँ भी बहुत मतलब वेट लेके वो चलती हैं और बूढ़े लोग होते हैं, बच्चे भी होते हैं, उनमें बोन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है आजकल, मतलब knee problem, back pain, shoulder pain, so इसका क्या कारण है और ये कौन सी बीमारी होती है?
प्रगति एक्चुअली पहाड़ों पे ज़्यादा ट्रेंड ये है कि जो दूर दराज के गांव हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा ये ट्रेंड है कि पानी दूर से लाना पड़ता है, लकड़ियाँ बिनने जाना पड़ता है, तो वो लोग बहुत ज़्यादा वेट कैरी करते हैं कंधे पे या सर पे।
हम्म।
उस वजह से बैक पेन की, लोअर बैक पेन की प्रॉब्लम बहुत है पहाड़ में। और क्योंकि हमने ये देखा है कि एक एज के बाद अगर आपकी मसल्स वीक हैं तो अर्थराइटिस, अगर आप आलती पालती मार के बैठ रहे हैं, अकड़ू बैठ रहे हैं जैसे ओल्ड एज में, और सीढ़ी ज़्यादा चढ़ उतर रहे हैं, तो घुटनों पे सबसे ज़्यादा स्ट्रेस आता है। और हमें आपको पता है पहाड़ पे तो चढ़ाई ही होती है, तो वहाँ पे घुटनों पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, तो घुटनों की दिक्कतें वहाँ पे पहाड़ पे पेशेंट्स में मैंने काफ़ी देखी हैं, हमने अपनी प्रैक्टिस में देखी हैं। और बच्चों में मेन कारण दर्द का, देखिए एडोलेसेंट एज में या ग्रोइंग बच्चा, उसमें बोन पेन थोड़ा बहुत हो सकता है, वो एक नेचुरल फिनोमेना है, वो नॉर्मल है। बट हाँ, क्योंकि इन्फेक्शन की शिकायत छोटे बच्चों में देखी गई है, वो भी काफ़ी कम हो चुकी है अब, लेकिन आर्थराइटिस और बैक पेन बहुत है पहाड़ों
लिगामेंट सर्जरी पे हम बात कर लेते हैं, वो आपका स्पेशलाइजेशन भी है।
राइट जी।
तो लिगामेंट सर्ज मतलब लिगामेंट ब्रेक या अ, कितने टाइप के होते हैं, लिगामेंट सर्जरी कौन-कौन सी होती है, क्या उसका सक्सेस रेट होता है, वो भी थोड़ा।
देखिए, मोस्ट कॉमन जो लिगामेंट सर्जरीज हम बोलते हैं, इसको एक एक टर्म दिया गया है स्पोर्ट्स इंजरीज, क्योंकि ये लिगामेंट सर्जरीज का जो ट्रेंड है वो स्पोर्ट विदेशों में स्पोर्ट्स इंजरीज बहुत होती हैं, उसमें ज़्यादातर लिगामेंट टूटते हैं, हड्डियों की चोट नहीं लगती। तो लेकिन ऐसा नहीं है लिगामेंट की इंजरी आपको सिर्फ स्पोर्ट्स इंजरीज में भी होगी, वो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में भी हो सकती है, चोट लगने की वजह से भी हो सकती है, पैर फिसलने से भी हो सकती है, या मुड़ रहा है या खेलकूद है उसमें भी हो सकती है। तो जो कॉमन लिगामेंट इंजरीज हैं वो नी के अराउंड और एंकल के अराउंड होती हैं और शोल्डर में भी हो सकती हैं, ठीक है, जैसे शोल्डर डिसलोकेशन होता है। तो नी के अराउंड जो लिगामेंट इंजरीज है, मोस्ट कॉमन लिगामेंट जो है वो एसीएल है, एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट बोलते हैं उसको। नी और नी के अराउंड चार पांच लिगामेंट होते हैं, कोई भी टूट सकता है, लेकिन मोस्ट कॉमन जो लिगामेंट इंजर्ड होता है नी के नी में वो है एसीएल। उसकी हम अब जितनी भी लिगामेंट सर्जरीज हैं वो ज़्यादातर हम दूरबीन से करते हैं आजकल, उसको हम आर्थ्रोस्कोपी बोलते हैं। तो बहुत सक्सेसफुल ऑपरेशन है। हम Arihant Hospital में हमारे यहाँ we are well train we have a well trained team, state of art modular theatres हैं हमारे पास सारी इमरजेंसीज हैंडल करने के लिए। तो we have been performing these ligament surgeries arthroscopically since very long.
Ligament surgery बहुत कॉस्टली होती है तो मतलब पहाड़ों में आ, हर क्लास के लोग रहते हैं।
Yes,
सो, ऐसा कुछ आ, है जिससे मतलब जो गरीब लोग हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए कोई स्कीम है?
बिल्कुल मैम। बाहर देखिए अब गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इस पर फोकस भी कर रही है। आपने देखा हो अरिहंत में आयुष्मान स्कीम चल रही है, तो हमारे पास Arihant Hospital में सारे पैनल्स हैं, सारा एम्पैनलमेंट है। आयुष्मान पेशेंट्स भी हम ट्रीट करते हैं, पैनल पेशेंट्स भी ट्रीट करते हैं, सीजीएचएस पेशेंट्स हैं, कैशलेस पेशेंट्स हैं, सब तरह के पेशेंट्स हम ट्रीट करते हैं। और इसी चीज़ को कैटर करने के लिए, क्योंकि पहाड़ बहुत बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं बहुत दूर से होते हैं पहाड़ से, तो हम लोग ने एक सब सेंटर भी खोल रहे हैं जो भी जल्दी ही शुरू हो जाएगा अरिहंत का चमोली में।
एग्जैक्टली अब ये कहाँ पे होगा सेंटर और मतलब इसके आसपास की लोकेशंस वो भी आप थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए।
चमोली में एक गवर्नमेंट बिल्डिंग है जिसे अरिहंत ने टेक ओवर करके उसे नया हॉस्पिटल बना रहे हैं।
मेन चमोली में।
जी यस यस।
uh, हम जॉइंट रिप्लेसमेंट पे भी बात करते हैं। जॉइंट मतलब अर्थराइटिस या जो भी प्रॉब्लम होती है उसके बाद जॉइंट रिप्लेसमेंट होते हैं। तो बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं ये आजकल। जॉइंट रिप्लेसमेंट कितना सक्सेसफुल होता है जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी जो होती है उसका क्या रेट है सक्सेस रेट?
हाँ, सबसे ज़्यादा जो जॉइंट दुनिया भर में बदला जाता है वो नी जॉइंट होता है मैम, है ना। और नी जॉइंट दुनिया में सबसे ज़्यादा रिप्लेसमेंट बदला जाने वाला जॉइंट है, तो आप समझ सकते हैं सक्सेसफुल रेट के सक्सेस रेट कितना होगा। नी जॉइंट का पेशेंट अगर उसका रिप्लेसमेंट हुआ और बहुत सब कुछ सक्सेसफुल है तो आपके सामने से चल के चला चला जाएगा, आपको पता भी नहीं लगेगा कि उसका नी रिप्लेसमेंट भी हो रखा है। तो it is a very successful operation. और ख़ास तौर से ये ओल्ड एज पेशेंट्स में और जो रूमेटॉइड के पेशेंट्स हैं जिसमें रूमेटॉइड आर्थराइटिस जो गठिया भाई उनमें जोड़ जल्दी ख़राब होते हैं, उन पेशेंट्स में करा जाता है। या फिर बहुत ज़्यादा कभी चोट लग गई और जॉइंट बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया तो उन पेशेंट्स में भी जॉइंट रिप्लेसमेंट करते हैं और बहुत ही सक्सेसफुल सर्जरी है और दुनिया भर में सबसे ज़्यादा होने वाली सर्जरी है, मैं ये बोलूँगा। तो I will recommend कि ओल्ड एज अपने दर्द को ना सहें। और हमारा भी ये फोकस रहता है कि जो जो हमारा ओल्ड एज है वो अपने पैरों से चले, जब तक वो ज़िंदा है तो अपने पैरों से चले, किसी पे डिपेंडेंट ना रहे। तो एक ये लाइफस्टाइल चेंज करने की सर्जरी है। पहले हम ऐसा नहीं सोचते थे, लोग दर्द में जीते रहते थे जीते रहते थे, बट अब ट्रेंड ये है कि ये कोई बीमारी नहीं है, अब बुढ़ापा कोई बीमारी नहीं है, it is a ageing process, जो जॉइंट का एजिंग प्रोसेस है। तो ये एक लाइफस्टाइल चेंज करने की सर्जरी है for a better lifestyle I will say.
इन तमाम प्रकार की बीमारियों से आ, मतलब अगर हम इन्हें अवॉइड करना चाहें तो उसके लिए कैसा लाइफस्टाइल होना चाहिए, क्या खान पान होना चाहिए, क्या ड्रिंकिंग हैबिट्स होनी चाहिए, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को वो भी बताएँ।
मैम देखिए, खान पान एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है सारी बीमारियों में, मैं बोलूँगा, चाहे वो ऑर्थो से रिलेटेड हो, चाहे पेट से गैस्ट्रो से रिलेटेड हो, या फिर चाहे मेडिसिन से रिलेटेड हो। अगर आप ये बोला गया अच्छा बैलेंस्ड खान पान रखते हैं और टाइम से हर चीज़ें करते हैं तो बीमारियां दूर रहती हैं, है ना। तो ये ऑर्थो में भी फॉलो होता है। और हाँ, मैंने हमने अपने प्रेजेंट सिनेरियो में अपनी प्रैक्टिस में ये ज़रूर देखा है कि हमारे यहाँ ना ऑस्टियोपोरोसिस जो है कि बोन की क्वालिटी ख़राब होना बहुत निगलेक्ट होता है ओल्ड एज में, क्योंकि 60 साल के बाद ख़ास तौर से फीमेल्स में ऐसा होता है कि हार्मोनल चेंजेस ऐसे होते हैं पोस्ट मेनोपॉज की बोन की क्वालिटी धीरे धीरे वीक होने लगती है। ऐसा नहीं है कि मेल्स में नहीं होता, मेल्स में भी होता है, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा एज पे होता है, फीमेल्स में मेनोपॉज के बाद शुरू हो जाता है। तो उसमें खान पान का रोल इसलिए है कि आप अच्छा अगर कैल्शियम डाइट लेते हैं, दूध दही पनीर वाली चीज़ें लेते हैं, कैल्शियम डाइट लेते हैं, तो बोन की क्वालिटी मेंटेन रहेगी। फिर भी अगर ऑस्टियोपोरोसिस डेवलप हो जाता है तो उसके ट्रीटमेंट, बहुत अच्छे ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं जो कि हम करते हैं और उससे पेशेंट काफ़ी इंप्रूव करता है। और बेसिकली खान पान इसलिए इंपॉर्टेंट है, दूध दही पनीर आपको कैल्शियम में एक एज पे तो आपको लेना ही चाहिए और अच्छा लेना चाहिए। और कैल्शियम सप्लीमेंट्स भी एक एज के बाद ओल्ड एज में ज़रूरी पड़ते हैं, आठ से नौ महीने साल के लेने चाहिए, जिससे कि बोन क्वालिटी ख़राब ना हो। और जो लिगामेंट इंजरीज है मैम, ये देखा गया है स्पोर्ट्स इंजरीज जो बोलते हैं हम, वो ख़ास तौर से उन लोगों में ज़्यादा कॉमन है। जैसे कि आप कोई स्पोर्ट्स खेलने जा रहे हैं, उसके उसके पहले प्रॉपर स्ट्रेचिंग करना, वार्म अप करना बहुत ज़रूरी है। जैसे जिम जा रहे हैं तो उसके पहले प्रॉपर वार्म अप करना और आपको सारी बॉडी को स्ट्रेच करना बहुत ज़रूरी है, वरना आप डायरेक्टली मसल ट्रेनिंग पे चले जाओगे, स्पोर्ट्स में चले जाओगे तो इंजरी के चांसेस मसल्स और लिगामेंट्स के बढ़ जाते हैं। और हम ओल्ड एज में ये भी फोकस करते हैं कि जैसे घुटनों का आर्थराइटिस बहुत कॉमन है ओल्ड एज में, तो उनकी जांघ की मसल्स और लेग की मसल्स स्ट्रॉन्ग करें जिससे कि घुटनों पे वेट ज़्यादा ना आए। तो जब आपकी मसल स्ट्रांग होगी तो जॉइंट का वेट ऑफलोड हो जाता है, जो ट्रांसमिट होता है ज़मीन पे वेट वो ऑफलोड हो जाता है, तो जॉइंट पे ज़्यादा प्रेशर नहीं आता, तो आर्थराइटिस भी धीरे प्रोग्रेस करता है।
uh, मेरा एक और सवाल, जैसे आजकल के लाइफस्टाइल में मतलब लोगों का दायरा बहुत सिमट के रह गया है, यूथ को ही ले लो एग्जांपल, फ़ोन लैपटॉप मतलब पूरा टाइम वो ऑन स्क्रीन रहते हैं, सो उससे एक नेक पेन बैक पेन होता है, तो वो क्या बीमारी है और उसके क्या क्या सॉल्यूशंस हैं?
ये बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि आजकल हमने देखा है कि यूथ जो है मेजॉरिटी, चाहे वो बच्चे हों चाहे बड़े हों, यंगस्टर्स हों, लैपटॉप मोबाइल या फिर उनका जो ऑफिस वर्क है वो ज़्यादातर लैपटॉप पे हो रहा है या बच्चे हैं तो मोबाइल पे लगे हुए हैं, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स काफ़ी देखी गई हैं।
जी।
जैसे कि back pain, upper back pain या नेक पेन, गर्दन में पेन, सर्वाइकल का पेन होता है, या फिर उनको हेडेक रहना, है ना, और कई बारी अंगूठे के, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपका क्या बोलते हैं मोबाइल यूज़ कर रहे हैं बच्चे, तो यहाँ पे एक टेंडेनाइटिस हो जाती है थंब के पास, उसे हम बोलते हैं डीक्वेरवेंस, वो भी बहुत कॉमन है।
नेक पेन, हम्म। अ, आप उस टर्म को भी थोड़ा एक्सप्लेन करें।
हाँ हाँ, डीक्वेरवेंस साइनोवाइटिस बोलते हैं। यहाँ पे हमारे थंब के जस्ट बे, बेस पे थोड़ा सा स्वेलिंग डेवलप हो जाता है मांसपेशियों में, उसको हम टर्म बोलते हैं डीक्वेरवेंस साइनोवाइटिस। तो ये बहुत कॉमन, क्योंकि हम थंब का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो थंब का बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कंटिन्यूसली जो लोग बहुत ज़्यादा मोबाइल पर लगे तो उनको भी ये दिक्कत देखने को देखने को मिली है। और जो ड्राइविंग करते हैं उनमें भी टेनिस एल्बो की प्रॉब्लम बहुत देखने को मिली, कोहनी के पास टेनिस एल्बो होता है।
हम्म, हम्म।
तो ये सब कुछ बीमारियां हैं जो कि आज के लाइफस्टाइल से कोरिलेटेड हैं। और हाँ, और ये भी देखा गया है कि हम लोग, हमारा जो यूथ है या फिर जो ऑफिस वर्क वाले हैं वो धूप में बहुत कम निकलते हैं, तो उनको नॉर्मल बोन पेन रहना, बॉडी एक रहना, ये बहुत कॉमन है। उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है कि हमारा विटामिन डी लेवल बहुत कम रहता है बॉडी में, जिस वजह से हमें मसल पेन, सोरनेस, ये सब चीज़ें रहती हैं।
तो इसके लिए क्या ट्रीटमेंट हो सकते हैं, मतलब इन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए कुछ बेसिक चीज़ें अगर हैं तो?
बिल्कुल, हमें आ, हमारा सबसे इम्पोर्टेंट होना चाहिए कि एक्सेस यूज़ ज़बरदस्ती का नहीं करना है। लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं तो हमारा पोस्चर स्ट्रेट होना चाहिए, पोस्चर ठीक होना चाहिए, बहुत झुक के या बेड पे बैठ के नहीं करना है। और हमें दिन में कम से कम आधे आधे घंटे से 45 मिनट का धूप लें, धूप में बैठना चाहिए, जिससे विटामिन डी जनरेशन हमारी बॉडी में होता रहे। फिर भी अगर कमी होती है तो हम बहुत सारा विटामिन डी सप्लीमेंट्स भी पेशेंट्स को देते हैं जिनको ऐसी कमी आती है बॉडी में। तो
अ, सर आपका बारामासा को अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते मैं आपसे अ, ये पूछूंगी कि आप हमारे दर्शकों को कुछ अगर हेल्थ टिप्स देना चाहें जिससे वो स्वस्थ रह सके और इन तरह की बीमारियों को वो अवॉइड कर सके, मतलब इनवाइट ना करे खुद से कि इन तरह अ, कोई भी ऐसी बीमारी उनको हो, तो अगर कोई आप हेल्थ टिप्स हमारे दर्शकों को देना चाहते हैं तो।
बिल्कुल मैम, देखिए मैम, सबसे पहले इम्पोर्टेंट ये है कि हमें अपना दिनचर्या सही रखनी है, अपनी खान पान सही रखना है, जिससे कि हमारी जो मांसपेशियां हैं, बोन की क्वालिटी है, वो ख़राब ना हो। यंगस्टर्स के लिए जो स्पोर्ट्स में है या फिर जो रोड डेली बेसिस पे ट्रैवल करते हैं, बाइक चलाते हैं, मैं चाहूँगा कि जैसे मैंने स्पोर्ट्स वालों को बोला कि आपको जब भी आप खेलने जा रहे हैं तो आप वार्म अप ज़रूर करें, स्ट्रेचिंग ज़रूर करें, कोर मसल्स की एक्सरसाइज करें, स्ट्रेंथन करें, जिससे कि आपकी थोड़ी मोड़ी चोट लगने से आपको इंजरीज ना हो, लिगामेंट इंजरी ना हो। और रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट तो आई से ड्राइव सेफ, क्योंकि यंगस्टर्स चलाते हैं, मतलब रैश में गाड़ी चलाते हैं, बट हमने देखा है एक्सीडेंट होने के बाद फैमिली बहुत परेशान हो रही होती है। तो आई से कि ऑर्थो एक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट से बहुत रिलेटेड है मैम, तो मैं कहूँगा कि drive safe, follow the rules. और ओल्ड एज के लिए मैं बोलूँगा कि आप अपने हेल्थ के प्रति जागरूक रहें। कोई भी चीज़ होती है, बोन पेन हो रहा है या जॉइंट में पेन हो रहा है, तो आप एक्सपर्ट से कंसल्ट करें। हमने ये भी देखा है होती कि हमारे देश में रायचंद बहुत है, मैं सच बोलूँगा, झूठ बुरा मत मानिएगा, है ना। आप जैसे ही कोई एडवाइस लेने जाएंगे, आपको एक चाय वाला भी एडवाइस दे देगा, पड़ोसी भी एडवाइस दे देगा, पान वाला भी एडवाइस दे देगा, तो एडवाइस उनसे नहीं लेनी है।
ट्रू।
आपको कोई दिक्कत होती है तो हमेशा एक्सपर्ट से एडवाइस लेनी है। आपको हड्डी से रिलेटेड दिक्कत है तो प्लीज़ आप ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास आइए, किसी एक्सपर्ट से एडवाइस लीजिए, उनकी बात मानिए। एक बहुत बड़ा मिसनॉमर है, मैं बोलूँगा कि जैसे चोट लगती है गर्म सिकाई कर लो, है ना, तो ये बहुत गलत है।
हम्म।
आपको चोट, हम लोग के ऑर्थोपेडिक्स में एक टर्म है राइस, चावल वाला राइस, तो आर स्टैंड फॉर रेस्ट, आपको चोट लगी तो R stand for rest, I stand for icing, C stand for compression मतलब क्रेप बैंडेज मान लिया, और ई स्टैंड फॉर एलिवेशन।
हम्म। hmm.
तो मतलब आपको रेस्ट देना है, ठंडी सिकाई करनी। जब भी आपको कहीं चोट लग रही है, मैं यंगस्टर्स को खास तौर से बोलूँगा, जिनको चोट लगती है या कहीं भी चोट लगी तो आप हॉस्पिटल तुरंत नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो आप इस चीज़ को फॉलो करिए। कभी पड़ोसी की बात मान के आप गर्म सिकाई ना करें। आपको स्वेलिंग आई है, आप गर्म पानी डाल लोगे और चीज़ बिगड़ जाएगी।
हम्म।
रेस्ट देना है, उस पर वेट नहीं डालना है, मतलब आइस से सिकाई करनी है, और मतलब ठंडी सिकाई चाहिए, पानी नहीं डालना है। पन्नी में तौलिए में लपेट के बर्फ़ मिल जाए आपको रेडली, उससे सिकाई कर लीजिए। क्रेप बैंडेज बांध लीजिए और पैर और हाथ ऊंचा करके रखिए, जिससे ग्रेविटी की तरफ लटकाएंगे तो स्वेलिंग बढ़ेगी। और जितना जल्दी हो सके तो आप एक्सपर्ट के पास पहुंचिए।
और सर पहाड़ों में भी जो महिलाएं हैं या जो बड़े बुजुर्ग बुज़ुर्ग लोग हैं, उनको भी जो नी प्रॉब्लम या जो भी होता है, चोट लग जाती है, तो वो भी उसको मतलब ऐसा ही कुछ घरेलू ट्रीटमेंट करके कोशिश करते हैं कि ठीक हो जाए, तो उनके लिए आपकी क्या सलाह रहेगी?
मैं ये ज़रूर कहूँगा कि पहाड़ों पे एक ट्रेंड ये भी है कि हाँ, आप हल्दी लगा लिया ना, गर्म पानी सेना नमक से सिकाई कर ली। फिर मैं बोलूँगा कि प्लीज़ रायचंदों की राय ना लें। आपको ऐसी कोई चोट लगती है, ऐसी कोई तकलीफ़ है, एज से रिलेटेड तकलीफ़ है, तो आप जल्दी से जल्दी ऑर्थोपेडिक किसी भी स्पेशलिस्ट की राय लें और अपना ट्रीटमेंट शुरू कराएं, क्योंकि आज के टाइम में सारी चीज़ों का इलाज मौजूद है। मैं, हम ये नहीं चाहते कि हमारा ओल्ड एज इन चीज़ों को लेके सफ़र करता रहे। हम चाहते हैं कि ठीक है, वो आता है, अगर रिप्लेसमेंट करना है हम रिप्लेसमेंट कर देंगे और अपनी नॉर्मल बची हुई लाइफ अच्छी विदाउट डिपेंडेंसी किस जिए वो। और बैक पेन का तो यही है कि अब धीरे धीरे डेवलपमेंट पहाड़ पे हो ही रहा है, तो दूर से पानी लाना, सड़कें हर जगह पहुंच रही हैं, पानी हर जगह पहुंच रहा है, दूर से पानी लाना, लकड़ी लाना, ये सब धीरे धीरे कम हो रहा है, तो टाइम के साथ ये चीज़ें भी सुधर जाएंगी बैक पेन की भी।
सर आपका फिर से बहुत बहुत शुक्रिया बारामासा को समय देने के लिए। ये थे हमारे साथ Arihant Hospital के ortho surgeon doctor Yash Mohan Lal, जो अभी Arihant Hospital में पोस्टेड हैं।
तो ये बारामासा ओपीडी का प्रोग्राम था, ये आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपके इससे रिलेटेड कुछ सवाल है तो वो भी हमें कमेंट करके बताएं। बारामासा ओपीडी के अगले एपिसोड में हम आपको इसी तरह के किसी अलग विशेषज्ञ से मिलवाएंगे जो आपकी स्वास्थ्य के प्रति आपकी समस्याओं का समाधान करेंगे। जुड़े रहे बारामासा।